नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy A fifty two S five G versus Asus R O G Phone three का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में सिक्स पॉइंट थ्री इंच जबकि R O G Phone three में सिक्स पॉइंट सेवन थ्री इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में टू पॉइंट नाइन सिक्स इंच जबकि R O G Phone three में थ्री पॉइंट ज़ीरो सेवन इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Galaxy A fifty two S five G में ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री इंच जबकि R O G Phone three में ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि Galaxy A fifty two S five G से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो Galaxy A fifty two S five G में एक सौ नवासी ग्राम्स जबकि R O G Phone three में दो सौ चालीस ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि Galaxy A fifty two S five G से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में Super A M O L E D जबकि R O G Phone three में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही। Galaxy A fifty two S five G में बीस रेशियो नौ जबकि R O G Phone three में उन्नीस दशमलव पाँच रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस जबकि R O G Phone three में सिक्स पॉइंट फाइव नाइन इंचेस मिलती है। Display resolution Galaxy A fifty two S five G में ten eighty by two thousand four hundred और R O G Phone three में ten eighty by two thousand three hundred forty मिलता है। Screen to body ratio Galaxy A fifty two S five G में चौरासी दशमलव नौ चार प्रतिशत जबकि R O G Phone three में उन्यासी दशमलव सात पाँच प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Galaxy A fifty two S five G में चार सौ पाँच पिक्सेल प्रति इंच जबकि R O G Phone three में तीन सौ इक्यानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि Mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Galaxy A fifty two S five G में चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और R O G Phone three की बात करें तो इसमें भी हमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera देखने को मिलता है।
बात करें वीडियो कैमरा की तो Galaxy A fifty two S five G में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और R O G Phone three की बात करें तो उसमें दस डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Galaxy A fifty two S five G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि छह डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और R O G Phone three में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें आठ डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले C P U, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। G P U की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में Adreno six hundred forty two L जबकि R O G Phone three में Adreno six hundred fifty मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में Qualcomm Snapdragon seven hundred seventy eight G और R O G Phone three में Qualcomm Snapdragon eight hundred sixty five plus मिलता है। बात करें रैम की तो Galaxy A fifty two S five G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें छह गीगाबाइट आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है, जबकि R O G Phone three में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें आठ गीगाबाइट बारह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में अप टू वन टेराबाइट जबकि R O G Phone three में नहीं है, है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में Android we eleven जबकि R O G Phone three में Android we ten Q देखने को मिलती है। Battery Galaxy A fifty two S five G में चार हज़ार पाँच सौ एम ए एच जबकि R O G Phone three में छह हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Galaxy A fifty two S five G में तीन कलर्स जबकि R O G Phone three में एक कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Galaxy A fifty two S five G में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सैंतीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें R O G Phone three की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ छियालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, बारह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पैंतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं।
दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की। तो Samsung Galaxy A fifty two S five G में छः फ़ायदे और शून्य नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Asus R O G Phone three की तो उसमें चार फ़ायदे और चार नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें उलेफोन पावर आर्मर थर्टीन है जो कि सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये में मिलता है। दूसरा वन प्लस not to है जो कि चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तीसरा ओप्पो रेनो सिक्स है जो कि इकतीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Poco F three G T है जो कि तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।